कुछ लोगों ने मुझे इसमें बहुत मतलब टीज किया मतलब देखो जी अब ये पैड वूमन बन गई कुछ लोगों ने ये भी बताया एविन के मतलब इसको गवर्मिन्ट की तरफ से फांड आता है इवन के मुझे अभी भी लोग बोल रहे हैं कि मतलब इसकी बहुत सारी मन्टबल एंजियो जाल रही है श्री नगर में रहने वाली इर्फाना जर्गर को पूरा शहर पैड विमन के नाम से जान रहा है क्योंकि वो करीब एक दशक से श्री नगर में पैड बाट रही है मेरा इनिशेटिव है यह मैंने 2014 से स्टार्ट किया जब मेरी पादर की देख 2013 में होगी अन वहाब में लेट फादर मैं उनके लिए ऐस डोनेशिन करती हूं और जब मैंने यह काम स्टार्ट किया तो मुझे लगा कि बहुत सारी बहनों को इस चीज की बहुत जरूरत है और जब मैंने देखा कि मतलब इससे कितने लोगों को फाइदा होता है तो मुझे लगा कि मुझे यह काम करना चाहिए मैं अपनी हाफ सालरी इसमें इन्वेस्ट करती हो अपने बाबा की नाम पर ताक के यूठ एमपायो हो जाए और मैं अपनी बहनों की जाने बजाऊं। तो जो ही मेरी सालरी आ जाती हैं, तो मैं हाफ सालरी में यह लेती हूं, तीन महीने के बाद, दू महीने के बाद, मैं पहले जमा करती हूं, उसके बाद में खरीती हूं, फिर मैं सोचल मेरा पर अपलोड करती हूं, जब मुझे कॉल्स आ जाते हैं, तो फिर मैं उनको एक मैं अपने फादर के लिए एक वाटर पॉइंट बनाया था लाल चोप में तो मैं उसको साफ करने के लिए वहां पर देखा वहां पर देखा वहां बहुत ही बिचारी डिप्रेशन में चली गई थी तो मैं उसको जैसे पूछा किया आंटी आप ऐसा क्यों खेरियत है आपको तो अप्रोप मेरे बीटी के पीरियड्स हो गया है तो मैं बोला तो इसमें क्या अदिक्त है वाश्रूम तो है आप तो जा सकते हो वाश्रूम लेकर पांसे यह पैड करिदने के लिए तो मैं क्या करूँ अब मेरे बीटी की शिर्ट खराब हो जाएगी तो सारे लोग पाग में आ गया है कि मुझे तो पैसे देनी होते हैं किसी गरीब को तो मैं ऐसा किमना कुछ करूं जिससे लोगों को फाइदा हो जाए कि मतलब डोनीश तो सारे लोग करते हैं लेकिन मैंने सुचा अगर इस तरीके से मैं डोनीशन करूंगी तो वो किसी की काम आ जाएगा और किसी की रेस्पेक्ट हो जाएगी उस चीज़ से इर्फाना जर्गर ने जब शुरू में पैट बाटने का विचार जाहिर किया और पैट बाटना शुरू किया तो उन्हें समाद से रुस्वाई मिली लेकिन लोगों के तानों ने इर्फाना को रोका नहीं क्योंकि इस काम में सबसे बड़ी साहस बनी उनकी माँ कहीं कहीं पे मुझे बहुत सारी होडल सागे कुछ लोगों ने मुझे इस में बहुत मतलब टीज किया मतलब देखो जी अब यह पैड वूमन बन गई कुछ लोगों ने ये भी बताया इविंके मालब इसको गवर्मेट की तरफ से फांड आता है एविंके मुझे अभी भी लोग बोल रहे हैं कि मतलब इसकी बहुत सारी मुल्टबल एंज्यो जाल रही हैं लेकिन मैं आज आज आपके इस चैनल के विलादत से बोलना चाहूंगे कि मेरी कोई एंज्यो नहीं है यह मैं आपने फादर के लिए इनिशेटिव कर रही हूं और इसमें मुझे लगता हैं क बुढं पुह मुझे इतना सपुर्ड किया और इतने अच्छी कम्मेंट साहते हैं मुझे जिदने भी यहां पर यहां पर यहां है मेरे सिस्टर्स Chand爷'm Crouthe को कुछ सेलेबरेटी जने मुझे इसमें एप्रिचेट किया मेरे लिए वह माने रखता है कि मतलब इतने अच्छा एच्छे लोग हैं, जो दो किया हैं। मेरे इनिशिव को पसंद किया। मेरी मताश्जी से खुश है कि मेरी बेटी ने बी ख्युक्त है। ने मुझे लगता है कि मेरी माश की भूए ठाउने के लिए कि यह का एक पेहली हो तौत जोस्टेट है उन्हों मुंदान अजट मुझा एक लुए उनकडन कनो आप एक हाव जैर्शी घएनार्स, आप लुए भीठीध मुझा श्वीप हो हैं तैक ये मुकाम को मुकमल कर रही हैं, वो चाहती हैं ये दुनिया औरतों के लिए समवेदन शील बने। मैं चाहती हूँ इसमें लोग अवेर हो जाएं, मेरे जितने भी भाई हैं, लाइक किसी के पादर हैं, वो इस चीज में अवेर हो जाएं, कि एक और पही ही डिपेंड होती हैं सारी जिंदगी, कि अगर वो वान मैन आर्मी के तरह काम करती हैं, हर एक महीने में मतलब अपने जाएं, बच्चों के साथ, सास के साथ, नेनन के साथ, तो हजबन को थोड़ा सा उनको सपोर्ट करना चाहिए इस चीज में, वो दो दिन जो भी होते हैं, इनके पीरियर्स दो चार दिन उन दिनों इसको मतलब हैं अपनी औरत को कि अगर औरत नहीं होगी तो कुछ भी नही होगी, मुझे लगता है कि मतलब हमें औरतों को की लाइब बचानी चाहिए, क्यूंकि अगर खुदाना खास्ता PCOD होने का खत्रा होता है, या प्रिमेचर ओवरियन फेल हो जाता है, अगर हम कोई गंदी चीज यूज करते हैं, तो ताकि मैं मतलब अपने भाईयों को अवे होगे लिए, ये चीज़े हमें खरीदनी चाहिए उनके लिए, किनके हमारी जिंदेगी एक औरत पही डिपेंड है, और मेरा मानना है कि मतलब इस वज़े से अगर मतलब इस सारे मर्द इस चीज में सपोर्ट करेंगे, इसमें डूमस्टिक वालन्स भी काम हो जाएगा, किन इस चीज़ को सिकिप कर रहे हैं, अकर ये चीज़ नहीं होगी तो उसी वज़े से सारे चीज़े प्रॉब्लम हो जाती हैं, तो जिस वज़े से लड़कें फिर डिप्रेशन में भी चली जाती हैं, जिस वज़े से फिर लड़कियां ड्राग भी करती हैं, किनके जब एक औ जाने जमाने में आम तोर पर सारी औरते कपडे ही लगाते थे लेकिन हम मैं बोलना चाहती हो अन बहनों को कि मतलब आजकल हमारे पस पैसा भी है सारा कुछ है एजुकेशन है तो हम क्यों कपडे यूज करेंगे हमा हमें अपनी मदरूं को भी अवेर करना चाहिए कि हमें शुपाने वाली चीज़ नहीं है मुझे लगते है रह चाहिए इर्फाना अपने स्नेक काम को और आगे ले जाना चाहती है जिसके लिए उनके पास कई प्लांस है जहां तक फ्यूचर की बात है, इंशाला अगर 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 काम करूं, और लोगों की मदद करूं, और जहां जहां तक मैं गई, कि मैं डो टो हो जाती हूं ये चीजे छोडने के लिए, मैंने बहुत सारी लड़कियों को देखा हैं इस चीज के लिए सफर करते हुए, और मैं चाहती हूं मैं अपनी एक छोटी सी फर्म, अगर नहीं तो छोटी सी एक शॉप खोल लोगों जहां जहां मैं थोड़ा सा कुछ जो है आपके आसपास, आपके शहर का खास, वो दिखाएगा आपको DN24, आपका अपना Digital News Network तो फिर कीजिए लाइक, सब्सक्राइब और फॉलो